Welcome to Dhvani's Kitchen. आज मैं एक गुजराती काठियावाड़ी सब्जी बनाऊंगी, baingan bharta. Baingan bharta बनाने के लिए हम ये बड़े से बैंगन का यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम नाइफ से उसमें छेद कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर oil लगा देंगे। अब हम गैस के ऊपर एक स्टैंड रख के उसके ऊपर बैंगन को रख के सेक लेंगे तो ये अच्छे से कुक हो जाएगा। उसको सभी साइड से अच्छे से सेक ले। तो ये बैंगन हमने अच्छे से सेक लिया है। अब हम इसके ऊपर की स्किन निकाल लेंगे। आप बैंगन को ठंडा करके ही उसकी स्किन निकालें तो जल्दी निकल जाएगी। तो अब हम इसको कट कर लेंगे और उसके अंदर जो सीड्स होते हैं उसको अगर निकाल सके तो आप निकाल ले, ना निकाले तो भी चलेगा। तो मैंने इसमें से सीड्स निकाल लिए हैं। अब हम इसको मैश कर लेंगे। baingan bharta बनाने के लिए हमें इन सारे चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये मैंने ग्रीन ऑनियन लिया है, हरी प्याज अराउंड दो सौ पचास ग्राम। एक टमाटो लिया है, उसको मैंने फाइन चॉप कर दिया है। हाफ टी स्पून गार्लिक पेस्ट, लहसुन की पेस्ट, oil लिया है, one tablespoon red chilli powder, लाल मिर्च, क्यूमिन सीड्स, ज़ीरा। ये मैंने बैंगन को मैश कर लिया है। One teaspoon garam masala, salt, नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। अब एक पैन में थ्री टेबलस्पून oil डाल देंगे। oil गरम होने के बाद उसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे।
लहसुन की पेस्ट भी डाल देंगे। थोड़े टाइम के बाद हम उसमें ग्रीन ऑनियन भी डाल देंगे। अगर आपके पास ग्रीन ऑनियन ना हो तो आप सूखी ऑनियन जो बड़ी साइज़ की होती है वो भी आप डाल सकते हैं। अब हम उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अब हम गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और इसको कंटिन्यूअस हिलाते रहेंगे तो ये चार पाँच मिनट में कुक हो जाएगी। तो अब ये कुक हो गई है। अब हम उसमें टमाटो डाल देंगे। अब हम इसमें सारे मसाले भी डाल देंगे। गैस की फ्लेम थोड़ी लो कर लें। रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, garam masala. अब हम उसको फिर से चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही कुक होने देंगे। आप देख सकते हैं इसमें से oil अब अलग होने लगा है। तो अब ये कुक हो गया है। अब हम इसमें जो बैंगन में मैश किया हुआ है वो डाल देंगे। थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। उसको अच्छे से मिक्स कर लें। गैस की फ्लेम लो ही रखें और उसको आठ से दस मिनट तक ऐसे ही रखें और इसको अच्छे से कुक होने दें।
तो अब baingan ka bharta तैयार है, हम उसको बाउल में ले लेंगे। तो ये baingan ka bharta अब तैयार है। इसको मैंने बाजरे की रोटी के साथ सर्व किया है।
Subscribe here and press the bell button for notification on new videos.